नमसकार दोस्तों आज हम इस वीडियो में टेकनो स्पार्क 7 वर्सस टेकनो स्पार्क गो का फुल डेप्थ कमपारुजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो स्पार्क सेवन में 6.49 इंच जबकी स्पार्क को में 6.52 इंच की लेंथ मिलती है विथ की बात करें तो स्पार्क 7 में 2.99 इंच जब की स्पार्क को में 3 इंच की width मिलती है जो की सेम जैसी ही है बात करें थिकनेस की तो स्पार्क 7 में 0.37 इंच जब की स्पार्क को में 0.36 इंच की थिकनेस मिलती है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को compare करते हैं डिस्प्लेड ताइप की बात करे तो spark 7 में IPS LCD जबकि spark go में TFT की डिस्प्लेड मिलती है aspect ratio दोनों phone में same ही 20 ratio 9 मिलता है बात करे display size की तो दोनों phone में same ही 6.52 inches मिलती है डिस्प्ले रेजोलूशन दोनों फोन में सेम ही 720 by 1600 मिलता है स्क्रीन टू बॉडी रेशियो स्पार्क 7 में 81.94 प्रतिशत जबकि स्पार्क गो में 81.2-3 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI डेंसिटी की तो दोनों फोन में सेम ही 279 पिक्सेल प्रती इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेश्टाएं की जोकी मोबाईल फॉन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैंन कैमरा की तो स्पार्क 7 में एक कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की प्राइमरी कैमरा देखने को मिलता है और स्पार्क को की बात करें तो इसमें भी हमें एक कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की प्राइमरी कैमरा देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो स्पार्क 7 में 6 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और स्पार्क को की बात करें तो उसमें 7 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो spark 7 में single camera देखने को मिलता है, जिसमें की 4 different features मिलते हैं, और spark go में भी single camera देखने को मिलता है, जिसमें 3 different features मिलते हैं. अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो, Spark 7 में Power of GE832 जबकि Spark Go में Power of GE8300 मिलता है चिप सेट की बात करें तो, Spark 7 में MediaTek Helio और Spark Go में MediaTek Helio A20 मिलता है बात करें RAM की तो, Spark 7 में 2 Variant देखने को मिलता है, जिसमें 2 GB, 3 GB की RAM मिलती है जबकि Spark Go में एक ही Variant देखने को मिलता है जिसमें 2 GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो Spark 7 में दो variant देखने को मिलता है जिसमें 32GB, 64GB की storage मिलती है जबकि Spark Go में एक ही variant देखने को मिलता है जिसमें 32GB storage मिल जाती है expandable memory दोनों phone में अप्टो 256GB है operating system की बात करें तो Spark 7 में Android V11 जबकि Spark Go में Android V10 Q देखने को मिलती है battery, Spark 7 में 6000 mAh जबकि Spark Go में 5000 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है colors की बात करें तो दोनों phone में same ही team colors option देखने को मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो Spark 7 में दो variant देखने को मिलते है जिसमें की 2GB RAM 32GB storage के साथ 7,699 रूपीज, 3GB RAM 64GB storage के साथ 8,499 रूपीज में मिलता है और बात करें Spark Go की तो उसमें एक ही variant मिलता है जो की 2GB RAM 32GB storage के साथ 7,299 रूपीज में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं plans and cons यानि की फायदे और नुकसान की तो Tecno Spark 7 में 6 फायदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Tecno Spark Go की तो उसमें 3 फायदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो display में Spark 7 आगे है main camera में Spark 7 आगे है front, selfie camera में दोनों phone सेम ही है performance में Spark 7 आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे phone को भी देख लेते है पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Xiaomi Redmi 9 Power है दूसरा Oppo A16 है तीसरा Realme C25 है और last competitor phone की बात करें तो उसमें Infinix Hot 10 Play है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना